BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। वृद्ध महिला को दबंगों ने मारपीट कर बुरी तरह से घायल कर दिया। उक्त महिला का इलाज बेगूसराय के प्राइवेट नर्सिंग होम में चल रहा है, जो जिंदगी और मौत से जूझ रही है। मिली जानकारी के मुताबिक बेलदौर थाना क्षेत्र के डुमरी पंचायत अंतर्गत पनसलवा गांव निवासी 50 वर्षीय सुधीर कुमार ने थाना अध्यक्ष को आवेदन देकर मामले से अवगत कराया। सूचक ने बताया कि बीते गुरुवार को करीब 2:15 पर उक्त गांव के सड़क पर सरकारी ईट सोलिंग का कार्य चल रहा था। इसी दौरान गांव के ही 30 वर्षीय ऋतु कुमार उर्फ ऋतुराज, 55 वर्षीय ओम प्रकाश सिंह समेत अन्य व्यक्तियों के द्वारा सुधीर कुमार के मां को दबंगों ने मारपीट कर बुरी तरह से घायल कर दिया, जिसका इलाज बेगूसराय प्राइवेट नर्सिंग होम में चल रहा है, जो जिंदगी और मौत से जूझ रही है। उक्त व्यक्ति शनिवार को बेलदौर थाना अध्यक्ष को आवेदन दिया। बताते चले कि दबंगों के द्वारा सुधीर कुमार के परिजनों को जान मारने की धमकी मिल रही है। जब रास्ता चलते हैं तो उक्त व्यक्ति के द्वारा गाली गलौज किया जाता है। इस संबंध में थाना अध्यक्ष पंकज कुमार ने बताया कि बीते गुरुवार को करीब 2:15 पर सड़क निर्माण के दौरान मारपीट हुई थी। उक्त मामले में सुधीर कुमार की मां बुरी तरह से घायल हो गई। घायल अवस्था में परिजनों के द्वारा खगड़िया ले जाया गया, जहां डॉक्टरों के द्वारा प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए बेगूसराय रेफर कर दिया, जहां प्राइवेट नर्सिंग होम में इलाज चल रहा है। बेलदौर से नैयर आलम की रिपोर्ट।